हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी Chocolate brownie cake की Recipe। Chocolate brownie cake बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये डार्क कंपाउंड Chocolate ली है। ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी और आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर लगभग 100 ग्राम डार्क कंपाउंड Chocolate ली है, जिसे हम इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखिए, हमने Chocolate को एकदम बारीक कट कर लिया है। अब हम इस Chocolate को डबल बॉयलर के प्रोसेस से मेल्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक पतीले में पानी लिया है, जिसके ऊपर मैंने एक ग्लास का बोल लिया है और इसमें हम इस Chocolate को डाल लेंगे और मेल्ट कर लेंगे। आप चाहें तो Chocolate को माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं। डबल बॉयलर प्रोसेस से भी मेल्ट करना बहुत ईजी है। इस तरह से आप मेल्ट कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से मेल्ट हो जाएगी। हमने इस Chocolate को एकदम अच्छे से मेल्ट कर लिया है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इस मेल्ट हुई Chocolate में अब हम बटर ऐड कर लेंगे। लगभग 100 ग्राम बटर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इस बटर को हम इस Chocolate में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बटर जो है वो Chocolate में एकदम अच्छे से मिक्स हो गया है और आप देख सकते हैं कितना शाइनी बैटर हो गया है Chocolate और बटर का। यहाँ मैंने एक बाउल लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे 1/4 कप दही और इसी के साथ हम इसमें पीसी हुई चीनी ऐड कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें आइसिंग शुगर भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप नॉर्मल चीनी को मिक्सर में पीस कर इसमें डाल सकते हैं। मैंने वही इसमें डाली है। अब हम दही और चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे विस्क की मदद से इस तरह से। दही और चीनी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं इसमें एक चम्मच वनीला एसेंस डाल रही हूँ। अगर आप दही नहीं डालना चाह रहे हैं तो आप इसमें कंडेंस्ड मिल्क भी डाल सकते हैं। अगर आप दही डाल रहे हैं तो आपको एकदम फ्रेश दही डालना है, बिल्कुल भी खट्टा दही नहीं डालना है, वरना उसमें खट्टेपन की स्मेल आने लग जाएगी। और जो आपने Chocolate में बटर डाला था वो साल्टेड बटर नहीं है, तो आप इसमें चुटकी भर नमक भी ऐड कर सकते हैं इस स्टेज पर। आज हम ये Chocolate brownie cake कुकर में बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कुकर लिया है, इसमें हम नमक डालेंगे इसके बॉटम में। ये जो नमक है वो मेरा कई बार यूज़ किया हुआ है केक बनाने के लिए, इसलिए थोड़ा ब्राउन हो रखा है। इस नमक को हमें कुकर के बॉटम में एकदम अच्छे से फैला देना है। गैस की फ्लेम को हमें लो मीडियम कर देना है और इस कुकर को हम ढक करके प्री हीट होने के लिए रख देंगे। इसे एकदम अच्छे से बंद नहीं करना है, बस लिड को हमें ऊपर की तरफ इस तरह से रख देना है। जब तक कुकर प्री हीट होता है तब तक हम केक का बैटर बना करके तैयार कर लेते हैं। लगभग 5 मिनट तक हमें प्री हीट करना है कुकर को। जो हमने बैटर तैयार किया था उसमें हम ऐड करेंगे हमारी ये मेल्ट की हुई Chocolate. इस Chocolate को हमें दही और चीनी के मिक्सचर में इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना है।
Chocolate को हमने इस मिक्सचर में एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैंने यहाँ पर एक छन्नी ली है और इसमें हम ऐड करेंगे एक कप मैदा और इसके साथ ही हम इसमें one tablespoon baking soda add कर लेंगे। इसी के साथ हम इसमें कोको पाउडर ऐड कर लेंगे। मैं इसमें लगभग तीन चम्मच कोको पाउडर ऐड कर रही हूँ। अब हम इन सभी चीज़ों को छलने की मदद से इस तरह से छान लेंगे। इस तरह से छान कर डालने से क्या होता है कि इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं आते हैं और सभी चीज़ें एकदम अच्छे से मिक्स हो जाती है आसानी से। इस बैटर में हमने इन सभी चीज़ों को अच्छे से छान लिया है। अब हम इसे स्पैचुला की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने देने हैं, अच्छे से मिक्स करना है इसे। सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और जो ये बैटर है वो मुझे थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा दूध ऐड कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर एक कप दूध लिया है जिसे हम ज़रूरत के अकॉर्डिंग थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। मुझे ये अभी भी थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा टाइट बैटर लग रहा है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड कर रही हूँ। टोटल हमने इस बैटर में वन फोर्थ कप दूध ऐड कर लिया है। अगर आपका बैटर ऑलरेडी सही है तो आप इसमें दूध मत डालिएगा। अगर आपको थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा टाइट बैटर लग रहा है, तभी इसमें डालिएगा। साथ ही मैंने इसमें थोड़े काजू और बादाम ऐड किए हैं। जब काजू और बादाम केक के बीच बीच में आएंगे तो अलग ही फ्लेवर आएगा, क्रंची फ्लेवर आएगा बीच बीच में, तो बहुत अच्छा टेस्ट देता है। अगर आपको फिर भी पसंद नहीं है तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। काजू और बादाम को हमें इस मिक्सचर में एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से। यहाँ मैंने स्क्वायर शेप का केक टिन लिया है। आपके पास जो भी केक टिन अवेलेबल है या फिर कोई भी बर्तन में आप केक बना सकते हैं। इसे हम तेल से एकदम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे इस तरह से ब्रश की मदद से। अच्छे से ग्रीस कर लेने के बाद मैंने यहाँ पर एक बटर पेपर लिया है जिसे मैंने इसकी शेप में कट कर लिया है। आप चाहें तो इसके ऊपर आटा भी डस्ट कर सकते हैं, मैदा भी डस्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर बटर पेपर लगाया है, इसे हम चारों तरफ एकदम अच्छे से लगा देंगे और इसके ऊपर से भी हम हल्का सा ऑयल लगा देंगे जिससे हमारा केक बिल्कुल भी ना चिपके और आसानी से निकल आए बाहर। केक टिन को हमने एकदम अच्छे से ग्रीस कर लिया है और अब हम इस बैटर को इस केक टिन में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। इसी तरह का बैटर आपको बना करके तैयार करना है। इस बैटर को हम इस केक टिन में अच्छे से फैला देंगे। केक टिन में हमने बैटर को अच्छे से फैला दिया है। अब हम इसे हल्का सा टैप कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी बबल्स ना रहें और इसके ऊपर से भी हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। आप चाहें तो इसमें टूटी फ्रूटी भी ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें काजू बादाम ऐड कर रही हूँ। जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इस तरह से ऊपर से डाल सकते हैं।
ड्राई फ्रूट को अच्छे से फैला लेने के बाद स्पैचुला की मदद से हम इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि जो ड्राई फ्रूट्स है वो बाहर की तरफ ना निकले और अंदर की तरफ एकदम अच्छे से चिपक जाएँ इस बैटर में। कुकर भी एकदम अच्छे से प्री हीट हो गया है। लिड को हम हटा लेंगे और इस कुकर में हम डालेंगे स्टैंड। आपके पास जो भी स्टैंड अवेलेबल हो, कोई कटोरी भी डाल सकते हैं अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो इस तरह से लगा देना है। और इसके ऊपर हम केक टिन रख देंगे। बड़ी ही सावधानी से रखना है क्योंकि कुकर बहुत ज़्यादा गर्म है। अब हम इस कुकर को बंद कर देंगे और इसकी जो लिड होती है वो हमने निकाल ली है, जो वायर होता है उसे हमने निकाल लिया है और कुकर की सीटी भी हमें निकाल लेनी है। पाँच मिनट तक गैस की फ्लेम को फुल रखकर हमें इसे पकाना है और पच्चीस मिनट तक गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखकर पकाना है। टोटल तीस से पैंतीस मिनट तक हमने इस केक को एकदम अच्छे से बेक कर लिया है। आप चाहें तो इसे बीच में चेक करके भी देख सकते हैं। लिड को हम हटा लेंगे और आप देख सकते हैं केक एकदम अच्छे से पक गया है। ऊपर से तो एकदम अच्छे से पका हुआ लग रहा है। इसे हम टूथपिक की मदद से चेक भी कर लेते हैं और आप देख सकते हैं जो टूथपिक है एकदम क्लीन निकली है, यानी कि केक हमारा एकदम अच्छे से पक गया है। गैस की फ्लेम को हमें ऑफ़ कर देना है और इस केक टिन को हम बाहर निकाल लेंगे। बड़ी ही सावधानी से निकालना है क्योंकि जो कुकर है वो बहुत ज़्यादा गर्म है। ये देखिए केक को हमने निकाल लिया है बाहर, केक टिन को बाहर निकाल लिया है और हम चाकू की मदद से इसके जो साइड की कॉर्नर्स है उसे हम इस केक टिन से हटा लेंगे इस तरह से, ताकि जो केक है वो आसानी से निकल जाए। और इसके ऊपर हम एक प्लेट रख के इसे उल्टा करके इस केक को बाहर निकाल लेंगे। और ये देखिए बड़ी ही आसानी से ये केक बाहर आ गया है। कितना बढ़िया केक बना है, बिल्कुल भी नहीं जला है। इसका जो बटर पेपर है उसे हम निकाल लेंगे, हटा लेंगे। इस केक को हम सीधा कर लेंगे और इस केक को हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसे कट करेंगे। पंद्रह से बीस मिनट के लिए हमने इसे ठंडा होने के लिए रख दिया था और अब हम इसे कट कर लेंगे। मैं इस केक को brownie की तरह स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इस केक को किसी भी साइज़ और शेप में कट कर सकते हैं, जैसे आप खाना पसंद करें उसी तरह से कट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये केक कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने बहुत ही टेस्टी brownie बना करके तैयार कर ली है। बहुत टेस्टी बनी है। अगर आप इस तरह से एक बार बना करके खा लेंगे ना तो आप मार्केट से लाना भूल ही जाएंगे, बहुत टेस्टी बनेगी। घर पर ही आप बहुत ही कम चीज़ों के साथ एकदम मार्केट जैसी या फिर हम कह सकते हैं कि मार्केट से भी टेस्टी आप brownie बना करके तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप सभी के प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ऐसी ही नई नई मज़ेदार रेसिपीज़ देखते रहने के लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आपको हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए, जिससे कि आप घर बैठे ही कुछ नया सीख सके और अपने परिवार वालों को खुश कर सके कुछ नया बना करके, कुछ स्पेशल बना करके। तो फ्रेंड्स, आप इस बहुत ही टेस्टी Chocolate brownie cake का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।